शेल्टन इंफ्रा प्रोजेक्ट फर्म और श्री कपोलवाड़ी ट्रस्ट लैंड में पुनर्विकास परियोजना से जुड़े हालिया मामले ने पुलिस विभाग की कार्यप्रणाली और वीडियो साक्ष्य के बाद भी कार्रवाई करने में उनकी अनिच्छा के बारे में गंभीर चिंताएं पैदा कर दी हैं। कई बार प्रस्ताव प्रस्तुत करने के बावजूद यह पता चला कि फर्म ने परियोजना के संबंध में नगर निगम को गलत जानकारी प्रस्तुत की थी। सार्वजनिक विश्वास और भूमि उपनियमों के इस घोर उल्लंघन के परिणामस्वरूप स्थानीय निवासियों की कई शिकायतों और आपत्तियों के बावजूद परियोजना का निर्माण नहीं हो सका। यह चिंताजनक है कि गलत काम के स्पष्ट सबूत होने के बावजूद पुलिस विभाग ने फर्म और उसके अधिकारियों के खिलाफ कोई त्वरित कार्रवाई नहीं की है। इसके चलते नागरिकों ने महाराष्ट्र सरकार से हस्तक्षेप करने और मामले की गहन जांच करने की मांग की है। श्री कपोलवाड़ी ट्रस्ट भूमि की पूरी फाइल सीटीएस नंबर के साथ पंजरापोल चार शून्य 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 चार में स्थित तीन हजार एक सौ उनसठ की किसी भी संभावित अनियमितताओं और धोखाधड़ी गतिविधियों को उजागर करने के लिए जांच की जानी चाहिए। परियोजना से जुड़े प्लॉट नंबरों के भी नकली होने का संदेह है, जिससे फर्म के इरादों पर संदेह बढ़ गया है। यह स्पष्ट है कि अधिकारियों को फर्म द्वारा की गई अवैध गतिविधियों की जानकारी है, फिर भी वे कोई कार्रवाई करने में विफल रहे हैं। उनकी ओर से इस निष्क्रियता ने फर्म को अपनी धोखाधड़ी की गतिविधियों को जारी रखने के लिए प्रोत्साहित किया है। गहन जांच और त्वरित कार्रवाई की मांग केवल फर्म तक ही सीमित नहीं है, बल्कि उन जिम्मेदार अधिकारियों तक भी फैली हुई है, जिन्होंने उल्लंघनों पर आंखें मूंद ली हैं। इस मामले में इन मुद्दों को प्रकाश में लाने में सतर्क रहने वाले Yellow Press पत्रकार वारिस अली सैयद की भूमिका को नजरअंदाज नहीं किया जा सकता है। उनके प्रयासों ने फर्म की भ्रष्ट प्रथाओं और अधिकारियों की लापरवाही पर प्रकाश डाला है। यह जरूरी है कि ऐसी गैरकानूनी गतिविधियों को होने देने के लिए जिम्मेदार लोगों के खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई की जाए। उन्हें उनके कार्यों या उसमें कमी के लिए जवाबदेह ठहराने के लिए उचित जांच की जानी चाहिए। निष्कर्षतः कानून को कायम रखना और नागरिकों के अधिकारों की रक्षा करना पुलिस विभाग का कर्तव्य है। इस मामले में उनकी निष्क्रियता ने न केवल सार्वजनिक विश्वास और भूमि उपनियमों को नुकसान पहुंचाया है, बल्कि उनकी ईमानदारी और उनकी जिम्मेदारियों के प्रति प्रतिबद्धता पर भी सवाल उठाए हैं। अब समय आ गया है कि महाराष्ट्र सरकार इस मुद्दे को सुलझाने के लिए त्वरित और निर्णायक कार्रवाई करे और यह सुनिश्चित करे कि न्याय मिले। नागरिक शेल्टन इंफ्रा प्रोजेक्ट फर्म और।